आज 2 अक्टूबर है, मतलब महात्मा गांधी का जन्म दिवस और gandhi jayanti के इस मौके पर उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ और पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव हजरतगंज के गांधी आश्रम पहुंचे। नमस्कार, मेरा नाम काजल है और आप देखना शुरू कर चुके हैं Equality News. और अगर आपने हमारे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत कर ले। आपको बता दूं कि यहाँ दोनों नेताओं ने गांधी जी को श्रद्धांजलि अर्पित की। इस दौरान दोनों ने साथ में एक साथ चरखा भी चलाया और दोनों ने स्वदेशी प्रोडक्ट्स को अपनाने का संदेश भी दिया है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने कहा कि आज बापू को पूरा देश स्मरण कर रहा है। इस अवसर पर मैं बापू चरणों में नमन करते हुए देशवासियों की ओर से बापू को विनम्र श्रद्धांजलि अर्पित करता हूं। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने आगे कहा, महात्मा गांधी ने स्वदेशी, स्वच्छता, ग्राम स्वराज और आत्मनिर्भर को भारत का आधार बनाया है। भारत की आजादी के साथ स्वदेशी आजादी की लड़ाई को एक नई गति दी है। देश के अंदर बापू के सपने को साकार करने के लिए राज्य सरकार ने भी one district one product scheme बनाई थी। वहीं मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने आगे कहा है कि मैं सभी सांसद और विधायक से कहूंगा कि आज खादी का सामान जरूर खरीदें, इससे खादी को बढ़ावा मिलेगा, इससे लोग भी खादी का सामान खरीदेंगे, इससे गांधी जी का सपना साकार होगा। जिसके बाद सीएम ने lal bahadur shastri को भी याद किया है। उन्होंने कहा, भारत को आत्मनिर्भर बनाने में lal bahadur shastri का भी अहम योगदान है। उन्होंने बापू के सपने को साकार किया है। वहीं इस दौरान सपा प्रमुख अखिलेश यादव ने कहा, आज जब हम बापूजी को याद कर रहे हैं तो हम उनके रास्ते पर चले। उन्होंने हमें सेवा का रास्ता दिखाया है, बताया कि इच्छा शक्ति हो तो कुछ भी पाया जा सकता है। भारत के लोगों को, खासकर ग्रामीण भारत को जगाया है। बापू ने कहा था कि जब तक हम खादी और ग्रामोद्योग को बढ़ावा नहीं देंगे तब तक प्रदेश आत्मनिर्भर नहीं बन सकता है। वहीं अखिलेश यादव ने आगे कहा कि नेताजी यहीं पर मुझे पहली बार खादी आश्रम लेकर आए थे, कुर्ता पहनने का मौका दिया था, तब से आज तक हमने कोई दूसरा कपड़ा नहीं पहना है। खादी को बढ़ावा दिया जाए, सरकार में हम लोग नहीं हैं पर सदन में सरकार को याद दिलाते रहेंगे, ज्यादा से ज्यादा छूट मिले इसके लिए सरकार को बताते रहेंगे। अभी के लिए इतना ही, फिर होगी आपसे मुलाकात। तब तक के लिए आप देखते रहिए Equality News. खबरों को और भी विस्तार से देखने के लिए आज ही हमारे फेसबुक पेज को लाइक और फॉलो करना ना भूलें। साथ ही हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें।